नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आज की हमारे इस वीडियो में। आप देख रहे हैं Tech Word यूट्यूब चैनल। मैं अतुल कुमार आज इस वीडियो में बात करने वाले हैं, यदि आपने अपना आधार कार्ड अपडेट करवाया है और आपको उसका स्टेटस चेक करना है तो आप कैसे चेक कर सकते हैं अपने मोबाइल फ़ोन से। तो वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल पर पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके पास में शो हो रहे बेल आइकन पर प्रेस कर दें ताकि मेरे द्वारा लाई गई वीडियो का नोटिफिकेशन पाए सबसे पहले। तो आइए वीडियो शुरू करते हैं। तो सबसे पहले आपको अपना क्रोम ब्राउज़र ओपन करना होगा। सॉरी, आपको यहाँ पर फायरफॉक्स ब्राउज़र ही ओपन करना पड़ेगा क्योंकि इसी ब्राउज़र में वेबसाइट ज़्यादा बेटर है। तो यहाँ पर हमने ओपन कर दिया और यहाँ पर आपको सर्च बार में टाइप करना होगा और यहाँ पर सर्च बार में आपको टाइप करना होगा उदय। ये तो आपको पता ही होगा, मैंने पहले वीडियो में भी बताया था। तो यहाँ पर उदय लिख के सिर्फ आपको सर्च कर देना है। तो आप यहाँ पर जैसे ही सर्च करेंगे तो यहाँ पर आपके सामने फर्स्ट वेबसाइट मिल जाएगी, तो आपको इसी पे क्लिक करना है। सो इस पे क्लिक करने के बाद यहाँ पर अब आपके सामने वेबसाइट ओपन हो जाएगी, तो आप देख सकते हैं। तो यहाँ पर थोड़ा स्क्रॉल करके नीचे आना है और यहाँ पर देख सकते हैं लिखा है चेक स्टेटस। तो आपको यहाँ पर लिखा है recently enrol for Aadhaar check if your Aadhaar. तो आप यहाँ पर देख सकते हैं तो वेबसाइट अब पूरी तरह से ओपन हुआ है। तो यहाँ पर लिखा है चेक आधार अपडेट स्टेटस, तो आप इसी पे क्लिक कर दीजिए और जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर नीचे स्क्रॉल करके आना है। तो यहाँ पर जो आपने आधार अपडेट करवाया होगा तो आपको वहाँ पर एक रिसीविंग मिला होगा, तो उसमें आप देखेंगे एक चौदह अंक का enrolment आईडी होगा और उसमें टाइम एंड डेट भी दिया होगा, तो आपको वही इंटर करना पड़ेगा। तो यहाँ पर देख सकते हैं, पहले हम अपना enrolment आईडी इंटर कर लेते हैं। सो आप यहाँ पर देख सकते हैं हमने enrolment आईडी लिख दिया है। उसके बाद आपको यहाँ पर अपना जिस टाइम आपने करवाया था अपना आधार अपडेट, आप देख सकते हैं आपके रिसीविंग में भी होगा। तो यहाँ पर मैंने साइड में अपना रिसीविंग लगा दिया है, तो यहाँ पर देख सकते हैं।
ऐसा ही रिसीविंग कुछ आपको भी मिला होगा। तो यहाँ पर अब आपको दिखेगा कैलेंडर का ऑप्शन, आपको इस पर क्लिक करना है और आपका जितने तारीख में अपडेट हुआ है वो तारीख आपको सेलेक्ट कर लेना है। तो हमारा यहाँ पर नौ तारीख को हुआ था, तो यहाँ पर हमने नौ सेलेक्ट किया। उसके बाद यहाँ पर नीचे टाइम पे आपको जाना है और यहाँ से आपको अपना टाइम सेलेक्ट करना है। तो यहाँ पर हमने अपना टाइम सेलेक्ट कर ले रहा हूँ और उसके बाद यहाँ पे आपको अपना सब कुछ सेलेक्ट करने के बाद अब आपको यहाँ पर चेक स्टेटस पे आपको क्लिक करना है। सॉरी, यहाँ पर अभी कैप्चा कोड हमको इंटर करना है। तो यहाँ पर कैप्चा कोड इंटर करने के बाद चेक स्टेटस पे आपको क्लिक करना है। यहाँ पर देख सकते हैं हमारा लिख के आ चुका है congratulation your Aadhaar is generated. तो यहाँ पर हमारा आधार पूरी तरह से अपडेट हो चुका है। सो इस वीडियो में मैंने आपको बताया कि अपना आधार का स्टेटस कैसे चेक कर सकते हैं अपडेट कराने के बाद। सो आप यहाँ पर देख सकते हैं हमारा आधार कार्ड अपडेट हो चुका है। तो यहाँ पर लिखा है congratulation your Aadhaar is generated. तो यहाँ पर हमारा आधार पूरी तरह से अपडेट हो चुका है। तो सो इस वीडियो में मैंने आपको बताया कि आप अपना आधार का स्टेटस कैसे चेक कर सकते हैं अपडेट कराने के बाद। सो इस वीडियो में इतना ही। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और वीडियो से संबंधित कोई समस्या तो आप कमेंट में पूछ सकते हैं। फिर से मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में एक और वीडियो लेकर के।